मैं आशोक कमा स्वागत आपका टूमीडिया चैनल में यमना नगर में रावड मेगनाथ में कुमकरण के पुतलों के दहन के दुरान हास्सा हो गया इस दुरान लोग लखड़ी उठाने के लिए अंदर गुसे थे तो जलता पुतला उनके ओपर ही गिर गया जैसे ही पुतलों का दहन सुरू हुआ तो वाता वरंड में जैसी राम के जैकारों के साथ गुझ उठा रावड के पुतले के दहन के बाद लोग लखड़ी उठाने के लिए अंदर घुस आए तब ही रावड का पुतला लोगों के ओपर गिर गया जिसके बाद पुलीस को यातायाद व्यवस्ता सुचारू करने में कड़ी मेहनत करनी पड़ी करोना काल में दो साल तक रावड का दहन नहीं हुआ था जिसका इस बार लोगों में दशारा पर वे रावड दहन का ज़्यादा उसारा यमन अगर शहर थाना परवारी कमल जीत का कहना है कि रावड के पुतलों की लखड़ी उठाने के लिए लोग अंदर गुसाए थे रावड के पुतले का धाचा गिरा है लेकिन धाचा गिरने से किसी भी व्यक्ति को चोट नहीं आई है रावड के धहन के बाद मेगनाद में कुमकर्ण के पुतले का धहन हुआ बता दें कि दशेरा ग्रावड में 80 फुट रावड और 60 फुट के मेगनाद में कुमकर्ण का पुतले का धहन किया गया यहां पर भारी संख्या में लोग रावण देखने के लिए आय हुए थे सनातन धर्म सभा की और से रावण धहन का कायकरम आयजित किया गया था पुलिस परवक्ता ने जानकारी देते हुए बताया कि यमना नगर में दशेरा ग्राउंड में रावण धहन के दोरान लोगों के गहल होने की कुछ मीडिया रिपोर्स गलत हैं मौके पर तैनात पुलिस अधिकारियों ने पुतले के आसपास जाने की कोशिच कर रहे लोगों को पीछे दखेल दिया आमजन से अपील करेगी वे बज़ाय अभवाव पर ध्यान ना दे मौके पर पुलिस भी तैनात थी किसी को कोई भी चोट नहीं लगी कारक करम के दौरान बिना किसी अपरी अगटना की यमना नगर में सभी स्थानों पर पुतला दहन समाप्त हो गया है तो देखा आपने की पुतला दहन के दौरान किस तरह से वह पुतला लोगों पर गिर पड़ा आपको इस वीडियो देखा कैसा लगा आप वीडियो कमेंट जरूर कर गए है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें